50 रुपय का टिकेट कटाने के बाद मैं आ गया हूँ आगरा फोर्ट घुमने के लिए और आप लोगों को घुमाने के लिए हलो गाइस कैसे है आप लोग मेरा नाम है पंकच कुमार और आप देख रहे हैं मेरा ब्लोगिंग चैनल आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ आगरा फोर इस फोर्ट को बनाया था अकबर ने तो चलिए देख लेते हैं ये फोर्ट अंदर से कैसा है ये है फोर्ट का गेट जहां से राज हमाय राजा अंदर जाते थे अगर कोई बहारी आदमी आ गया तो उपर से आगता गोला बढ़साया जाता था जिसके कारण अंदर अटेक नहीं हो पाता था ये है जहागीर का महल जहागीर कौन है वो है अकबर का बेटा इसी महल में जहागीर का बचपन विथा था और इसी पौर्ट में वो नहाता था चलिए आपको देखाते हैं जहागीर का महल अंदर से कैसा है आप लोग भी देखी और कमेंट में बताई कि आप लोग को कैसा लग रही है गाइस वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करते रहे हैं आपको पता है यहां से भी ताज महल दिखता है पतलम घर ऐसा हो कि जहां से आपको ताज महल दिखे बड़ चलिए आपको वो जगह दिखाते हैं जिसके कारण आप लोगों ने सुना होगा कि दिवारों के भी कान होते हैं जी हां यहां यह हो कमरा है अगर आप इस दिवारों में कुछ बोलोगे तो आपको उस दिवाल में सुनाई देगा आपको बस धीमी आवाज में बोलना है यह जो आप वाइड मारवल देख रहे हो यह है साह जहा का रहने का जगह रहने का जग तो ये था औरंग जैक जो अपने बात को बंदी बना के रखा था चलिए अब आपको दिखाते हैं यहां के बगीचे यह अंगूर का बगीचा है यहां पर अंगूर उगाया जाता था ताकि राजा महराजा लोग सराप पीज सकें चलिए अब आपको ऐसा जगा जगाते हैं जहां पर अकबर बैठ के सभा को संबोधित करता था और कोई भी प्राइबलम होता था तो उससे सॉल्व करता था यह वही जगा है यहां पर राजा बैठते थे और यहां पर उनके सैनिक लोग गैस वीडियो को लाइक करते रहें आपके एक एक लाइक से मुझे बहुत मोडिवेशन मिलेगा तो अब आपने रेट फोर्ट को लगबब घुमी लिया है अब यहां से निकलते हैं बाहर यह बाहर निकलने का गेट यह जो जगा देख रहे हैं यहां पर पहले बजार लगा जाता था अभी भी साइद लगता है बट मैं इसके लिए कंपर्म नहीं हूं तो अब रेट फोर्ट को करते हैं टाटा और बाहर से आटो पकर करके जाते हैं इस टेशन क्योंकि अब आपको दिखाने वाला हूं मैं व्रिंदावन इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ